नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हम आज आपको railway NTPC और Group-D की परीक्षा जो 2020 में होने वाली है उसके भौतिक विज्ञानी यानी साइंस के शक्ति यानी Power चैप्टर कराने वाले हैं, जो आपके 100% सक्सेसफुल होगा आपके रेलवे की परीक्षा के लिए, जिसमें हम पिछले वर्ष की परीक्षा के सभी प्रश्न हल कराने वाले हैं। यह part 2 है, यदि आपने part 1 नहीं देखा तो जाकर देख लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बने रहेगा वीडियो में अंत तक। क्वेश्चन नंबर 15, एक 40 किग्रा भार वाली लड़की 4 सेकंड में 5 मीटर तक ऊंची होने वाली सीढ़ियों पर तेजी से चढ़ जाती है, उसके द्वारा विकसित शक्ति होगी। यहाँ पर द्रव्यमान यानी एम का मान दिया है 40 किग्रा, टाइम दिया है 4 सेकंड, ऊंचाई दी है 5 मीटर, यानी शक्ति का मान बूझा है उसके द्वारा शक्ति P बराबर होता है W बटे T, ये W बराबर होता है M G H upon T। यहाँ पर M का मान है 40, G का मान होता है 10, गुरुत्व त्वरण यानी G का मान 10, H का मान, H का मान है यहाँ पर 5, T का मान है 4, 4 से 4, P बराबर होएगा 500 वाट। तो ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 16, एक 50 किग्रा द्रव्यमान का एक लड़का 45 सीढ़ियाँ 10 सेकंड में चढ़ता है। यदि प्रत्येक सीढ़ी की ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है तो उसके द्वारा शक्ति ज्ञात कीजिए। जी का मान है 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर P बराबर होता है W अपॉन T, W बराबर होता है M G H upon T। यहाँ पर M का मान दिया है 50 किग्रा, G का मान 10, H ऊंचाई सोलह सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में बदलो यानी सौ बटे सौ, पैंतालीस सीढ़ियाँ चढ़ता है बटे टाइम है टेन सेकंड, टेन से टेन, पचास से सौ, दो बार, दो से सोलह, आठ बार, यहाँ पर हुआ पैंतालीस इंटू एट, आठ पंजे चालीस, हासिल चार, आठ चौक बत्तीस और चार छत्तीस, यानी तीन सौ साठ वाट। तो सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, औसत शक्ति निम्न में से किसके बराबर होती है? औसत, तो इसका सही आंसर क्या है? औसत शक्ति यानी शक्ति, एवरेज शक्ति किसके बराबर होती है? कुल प्रयुक्त ऊर्जा बटे समय, डब्ल्यू अपॉन टी, यानी डी इसका सही आंसर है। railway group d में पूछा गया है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह है, एक पचास किग्रा के भार का एक लड़का चालीस सीढ़ियाँ दस सेकंड में चढ़ता है। यदि प्रत्येक सीढ़ी की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है तो उसकी शक्ति ज्ञात कीजिए। जी का मान है टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर एम यानी द्रव्यमान है, पचास किग्रा, टाइम है दस सेकंड, जी का मान है टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ऊंचाई है पंद्रह, ऊंचाई है पंद्रह सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में बदले बटे सौ, सीढ़ियाँ चढ़ता है चालीस यानी चालीस। तो पी बराबर होता है डब्लू बटे टी, डब्लू बराबर होता है M G H upon T. M का मान यहाँ पर पचास, जी का मान है टेन, एच का मान है पंद्रह बटे सौ, चालीस सीढ़ियाँ चढ़ता है, टाइम है टेन सेकंड में। टेन से टेन, पचास से सौ, दो बार, दो से चालीस, बीस बार। तो यहाँ पर पंद्रह इंटू बीस बराबर हो गया तीन सौ बाट। तो सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एक पचास किग्रा भार का एक लड़का पैंतालीस चरणों की सीढ़ियाँ नौ सेकंड में चढ़ता है। प्रत्येक सीढ़ी, प्रत्येक चरण की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है, तो उसकी शक्ति का पता लगाइए। जी का मान है टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर एम का मान है पचास किग्रा, टाइम है नौ सेकंड, एच ऊंचाई है पंद्रह सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर को मीटर में बदलें बटे सौ, पैंतालीस सीढ़ियाँ। पी बराबर यानी शक्ति बराबर होता है कार्य बटे समय। डब्ल्यू बराबर होता है M G H upon T. यहाँ पर एम का मान है पचास, जी का मान होता है टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, एच ऊंचाई पंद्रह बटे सौ में पैंतालीस सीढ़ियाँ, टाइम है नौ सेकंड। टेन से जीरो, पचास से जीरो, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो यहाँ पर हो गया पाँच इंटू पंद्रह पंजे पिछहत्तर, पिछहत्तर पंजे पाँच पंजे पच्चीस का पाँच हासिल दो, पाँच पंजे पाँच सत्ते पैंतीस और दो सैंतीस, यानी तीन सौ पिछहत्तर वाट।
तो डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बीस, यदि चालीस न्यूटन भार वाली कोई लड़की 160 वाट की शक्ति से 20 सेकंड तक रस्सी पर चढ़ती है तो वह कितनी ऊंचाई तक पहुंच सकेगी? पी का मान दिया है यहाँ पर, शक्ति का 160 वाट, भार भार का मान दिया है 40 न्यूटन, भार का मान दिया है 40 न्यूटन, टाइम दिया है 20 सेकंड। पी बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन टी या पी बराबर होता है M G H upon T. यहाँ पर यहाँ पर पी का मान है, पी का मान है यहाँ पर 160, एम का मान है 40, जी का मान होता है 10, टाइम है 20 सेकंड, ऊंचाई ज्ञात करनी है। 20 से 40 दो बार, 0 से 0, 2 से 16, आठ बार, ऊंचाई बराबर होएगा 8 मीटर। तो सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 21, पचास किग्रा द्रव्यमान का एक लड़का चौवालीस सीढ़ियाँ दस सेकंड में चढ़ता है। प्रत्येक सीढ़ी की ऊंचाई पंद्रह सेम सेमी हो तो उसकी शक्ति ज्ञात कीजिए। जी का मान टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर एम का मान दिया है पचास किग्रा, टाइम है दस सेकंड, ऊंचाई है पंद्रह सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे बटे सौ, चौवालीस सीढ़ियाँ। पी बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन टी या डब्ल्यू बराबर M G H upon T. M का मान है यहाँ पर पचास, जी का मान होता है टेन, एच का मान है पंद्रह बटे सौ गुणा चौवालीस सीढ़ियाँ बटे टाइम है टेन सेकंड, टेन से टेन, पचास से सौ दो बार, दो से चौवालीस बाईस बार। तो यहाँ पर पंद्रह इंटू बाईस, पंद्रह दून तीस का सी पर हासिल तीन, पंद्रह दून तीस और तीन तैंतीस, यानी तीन सौ तीस वाट। तो डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, यदि कोई एजेंट समय टी में डब्लू काम करता है तो Power होगी। टी समय में डब्लू काम करता है तो उसकी Power होगी पी बराबर होता है डब्लू अपॉन टी। तो डी इसका सही आंसर है। Group-D में पूछा गया महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तेईस, पचास किग्रा द्रव्यमान का एक लड़का दस सेकंड में तैंतालीस सीढ़ियाँ चढ़ता है। प्रत्येक सीढ़ी की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है तो उसकी शक्ति ज्ञात कीजिए। जी का मान है टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यह भी सेम क्वेश्चन है पिछले क्वेश्चन की तरह। पी बराबर होता है डब्लू अपॉन टी, डब्लू बराबर होता है M G H upon T. यहाँ पर एम का मान है पचास, जी का मान होता है टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, एच ऊंचाई यानी पंद्रह, एच ऊंचाई है पंद्रह सेंटीमीटर यानी मीटर में बदलो सौ इंटू फोर्टी थ्री सीढ़ियाँ, टाइम है दस सेकंड, टेन से टेन, पचास से सौ दो बार, पंद्रह इंटू फोर्टी थ्री बटे दो, पंद्रह तिया पैंतालीस का पाँच हासिल चार, पंद्रह चौका साठ और चार चौंसठ बटे दो, तीन दो दो पॉइंट फाइव वाट। तो डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, एक अधिक शक्तिशाली इंजन कम समय में अधिक कार्य कर सकता है, जैसे एक हवाई जहाज कार से कार की तुलना में कम समय में अधिक दूरी तय करता है, अतः हवाई जहाज कार से अधिक शक्तिशाली है। यह किसका उदाहरण है? यह उदाहरण है शक्ति का, कार्य कर सकता है कम समय में, तो यह शक्ति का उदाहरण है। तो बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, अस्सी किग्रा की एक वस्तु को चालीस मीटर की ऊंचाई तक लगभग पचास सेकंड तक उठाने हेतु आवश्यक औसत शक्ति होगी। जी का मान है टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर शक्ति। यहाँ पी बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन टी, डब्ल्यू बराबर होता है M G H upon T. यहाँ पर एम का मान है अस्सी किग्रा, जी का मान होता है टेन और एच ऊंचाई है चालीस मीटर, टाइम है पचास सेकंड, जीरो से जीरो पाँच अट्ठे चालीस, एट्टी इंटू एट बराबर छः सौ चालीस जूल प्रति सेकंड या वाट, जूल प्रति सेकंड या वाट। तो भी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन सा शक्ति का सूत्र है? पी बराबर होता है बी आई, चूँकि आई बराबर होता है बी अपॉन आर, तो आई की जगह B into B upon R बराबर हो गया बी स्क्वायर अपॉन आर. तो एक यह सूत्र है, एक यह सूत्र है।
एक होता है V बराबर I R, यहाँ पर P बराबर I into I R, तो यहाँ पर आई स्क्वायर आर। तो यह भी शक्ति का सूत्र है, यह भी यानी सी इसका सही आंसर है, सभी शक्ति के सूत्र हैं। Thank you watching for this video. यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you watching for this video. Okay, मिलते हैं अगली वीडियो।